Hello everyone, welcome to study squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम क्लास एट्थ संस्कृत की बुक का चैप्टर टेन नीति नवीनतम के सॉल्यूशंस देखने वाले हैं। तो पहले हमारा जो क्वेश्चन है इसमें हमें एक पद में उत्तर देना है। पहला क्वेश्चन है नृणाम संभवे कौ क्लेशम क्लेशम सहिते। तो नृणाम नृणाम जो शब्द है इसका मतलब होता है मनुष्य, मनुष्य होता है नृणाम। संभवते यानी कि जन वो देने में, जन्म देने में कौ कलेशम सहते, मतलब एक मनुष्य को बच, बेसिकली इस जो क्वेश्चन है ना इसका मतलब यह है कि जब माँ बाप बच्चे को पैदा करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा उनको कष्ट होता है। तो इसमें कौ कौ यहाँ पे आंसर माँ बाप है। तो हमारे पेरेंट्स जो हैं काफ़ी कष्ट सहते हैं हमको पैदा करने से लेकर के बड़े होने तक। तो यही पूछा गया है कि कौन कष्ट सहते हैं बच्चे को पैदा से बड़े होने तक। तो इसका आंसर हो जाएगा माता पितरौ। माता पिता जो है वो काफ़ी कष्ट सहते हैं, बहुत कुछ करते हैं अपने बच्चों के लिए। माता पितरौ आंसर इसका हो जाएगा। कीदृशम जलम पीबेत, हमें किस तरीके का जो है जल पीना चाहिए? तो वस्त्र पूतनम, यानी कि हम लोगों को वस्त्र से छान करके हाँ हमेशा जो है जल को पीना चाहिए, ये हम लोगों को बोला गया है। नेक्स्ट है नीति नवीनतम पाठः कस्मान् ग्रंथान संकलित। तो नीति नवीनतम पाठ जो है ये कौन से ग्रंथ में संकलित है, ये वाला जो पाठ है? तो मनुस्मृति, मनुस्मृति से ये हमारा पूरा लिया गया है। और कीदृशम वाच वदेत, तो इसका आंसर है सत्य पूतानाम। कैसे वचन बोलने चाहिए? सत्य वचन बोलने चाहिए चाहिए। उद्यानम कौ निंदये रम्या, तो इसका नाम है मृग गण द्विजयी। दुखम किम भवति, तो परवशनम। आत्मवशम किम भवति, तो सुखम, खुद से जो काम करते हैं उसमें सुख मिलता है। और कीदृश कर्म समाचरेत, तो मनः पूतनम, तो हमें किस तरीके का काम करना चाहिए, जो काम हमें मन में करते हुए खुशी मिले, ठीक है, उस तरीके के काम हम लोगों को करने चाहिए। और जिस काम को करते हुए हमारे मन में जो है विनीत ना आए, हम लोगों के मन में संतोष ना आए, इस तरीके के काम जो है वो हम लोगों को थोड़ा मतलब सोचना चाहिए कि क्या ये चीज़ सच में हमारे लिए सही है। नेक्स्ट है, इसमें हमें पूरा में उत्तर देना है, पूरा मतलब सेंटेंस बना करके। तो पाठेस्मिन् सुख दुखयो किम लक्षणम उक्तम, तो मतलब सुख और दुख के क्या लक्षण है, हमें पाठ में क्या बताया गया है। देखो ये इसका आंसर है सुख दुखियो लक्ष्मणंती परवशम सर्वम दुखम आत्मवशम च सर्वम सुखम, ठीक है। तो दूसरों के मन का या फिर दूसरों के अगर जैसे कि कंट्रोल में रहते हैं, मतलब दूसरों के वेश में सारा दुख होता है और अपने वश में जो है सारा का सारा दुख हो, सॉरी दूसरों के वश में सब दुख होता है और अपने वश में सुख, मतलब आप ये समझ लो कि हमारा जो सुख है वो हमारे ही बस में है, ये वाली चीज़ है। नेक्स्ट है, वर्ष शतौ अपि कस्य निष्कृति कर्तु न शक्य। तो इसका आंसर है वर्षतै अपि मातपितरौ नृणा संभवते एवं कलेशं सहेते तस्य निष्कृति कर्तु न शक्य। मतलब भग, जो माता पिता हैं वो जितना हमारे लिए करते हैं हम सौ वर्षों में भी उनके लिए नहीं कर सकते उतना। त्रुटि तुटेष्टु तपः समाप्त्ये वाक्येषु त्रयः के सन्ति। तो त्रुटि तुटेष्टु तपः समाप्ते वाक्येषु तत्र माता पिता आचार्य सन्ति, माता पिता और आचार्य, इसका आंसर हो जाएगा। अस्माभिः कीदृशं कर्म कर्तव्यं? तो यत् कर्म कुर्वता अस्य आत्मनः परितोषः स्यात् तत् कर्म आसभिः, तो ये इसका आंसर है, ठीक है। ड जो है अभिवादनशीलस्य कानि वर्धन्ते, तो अभिवादनशीलस्य आयु विद्या यश बलम आदि। अभिवादनशील से हम लोग अच्छे से व्यवहार करते हैं, बड़ों का जो है आदर करते हैं, तो हम लोगों का आयु विद्या यश बल सब कुछ बढ़ता है। सर्वदा केशाम प्रियम कुर्वत, सर्वदा माता पिता आचार्य प्रियम कुर्वत, तो मतलब माता पिता और आचार्य गुरु हमेशा अच्छा ही करते हैं। इसमें हम लोगों को प्रश्न निर्माण करना है। तो यहाँ पर जो है वृद्धोपसेन, वृद्धोपसेन आयुर्विद्या यशो बलम न वर्धते, तो इसका आंसर है कस्य। मनुष्य सत्यपूताम वाचे वदत, तो इसमें कौन सा है सत्यपूताम, हम ये देखो इसकी जगह सत्यपूताम की जगह क्वेश्चन बनाना है तो की दृशीम। इसमें हम लोग को बनाना है तपः, तो तपः की जगह आप लोग लिखेंगे किम, और इसमें माता पितरौ, माता पितरौ की जगह कौ, और इसमें त्योह की जगह आप लोग लिखेंगे कयो। नेक्स्ट क्वेश्चन है संस्कृत भाषा में वाक्य प्रयोग करना है। विद्या, तो अभिवादनशीलस्य विद्या वर्धते, अभिवादन से अच्छे व्यवहार से विद्या का विद्या बढ़ती है। तपः माता पितरौ स्वपुत्रस्य पालने तपः करोत्, बहुत तप करते हैं माता पिता अपने बच्चों को पालने के लिए। समाचरेत मनसा विचार्य एवं कर्म समाचरेत। परितोषः शुद्ध आचरण परितोषः भवति। नित्यं नित्यं जनो नित्यं शुद्धाचरण कर्तव्यम। आम ना मतलब हाँ या ना, तो ये तो न है, ठीक है, क वाला ये आम है और ये नौ है, ये आम और आम और आम, आम खा रहे हैं सबके सब, तो ये हो गया, ठीक है। हम्म नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, इसमें हमें रिक्त स्थान भरना है। तो क वाले में आप लोगों का आएगा वर्ष, ये वाला आएगा क में, ठीक है, ये वाला, और ख में आएगा चत्वारी, ग में तप आएगा, घ में समासीन, ड में पादम, और ये होता है प्रियम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है लास्ट क्वेश्चन है, इसमें आप लोगों का फर्स्ट में आएगा नित्यम, ख में आएगा यादृशम और यहाँ पे आएगा अपि, एवं, यथा और यहाँ आएगा तावत। हो गए हमारे सारे क्वेश्चन आंसर्स। Thank you.